चलिए बात करेंगे छत्तीसगढ़ की पशुपालकों को लाभ पहुंचाने के लिए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बीस जुलाई दो हज़ार बीस को Godhan Nyay Yojana की शुरुआत की थी। राज्य सरकार गौठान बना रही है, जिससे गायों को संरक्षण मिल रहा है। गाय पालने वाले पशुपालक किसानों से सरकार गाय का गोबर खरीद रही है और खरीदे गए गोबर से सरकार वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने का काम कर रही है। इससे ग्रामीण और शहरी स्तर पर रोजगार के नए अवसर मिल रहे हैं। गौपालन और गौ सुरक्षा को प्रोत्साहन देने के साथ साथ पशुपालकों की आर्थिक स्थिति भी मजबूत हो रही है। देखिए एक रिपोर्ट।
छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की सरकार ने Godhan Nyay Yojana लागू कर ऐतिहासिक कदम उठाया है। Godhan Nyay Yojana के तहत किसान, गरीब और जो पशुपालन से जुड़े हैं वो गोबर बेचकर आमदनी हासिल कर रहे हैं। Godhan Nyay Yojana पशुपालन करने वाले गोबर विक्रेताओं के साथ ही गोबर खरीदने वाली स्व सहायता समूहों की महिलाओं के लिए वरदान साबित हो रही है। राज्य की भूपेश बघेल सरकार की Godhan Nyay Yojana एक ऐसी योजना है जिसने गोबर को लेकर लोगों की विचारधारा को बदलने का काम किया और लोगों के जीवन को नई दिशा दी है। सरकार पशुपालकों से दो रुपए प्रति किलो की दर से गोबर खरीद रही है। सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक छत्तीसगढ़ सरकार ने पशुपालकों से अब तक सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की गोबर खरीद की, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है।
स्व सहायता समूहों और गौठान समितियों को अब तक कुल संतावन करोड़ तिरालीस लाख रुपए का लाभांश एवं भुगतान वितरित किया जा चुका है। इस योजना से जिन लोगों को लाभ मिल रहा है उसमें पैंतालीस प्रतिशत महिलाएं, उन्यासी हजार चार सौ पैंतीस भूमिहीन किसान, लाभान्वितों में अन्य पिछड़े वर्ग के अड़तालीस दशमलव एक एक शून्य प्रतिशत, अनुसूचित जाति के चालीस दशमलव पाँच आठ प्रतिशत, अनुसूचित जाति के सात दशमलव आठ प्रतिशत लोग हैं। इस तरह यह योजना समाज के कमजोर और पिछड़े हुए वर्गों के आर्थिक सशक्तिकरण का एक मजबूत माध्यम बनी है। मैंने पूर्व में सभी गौठानों को की आरक्षित भूमि पर अनिवार्य रूप से पशु चारे के लिए नेपियर घास और अन्य चारा की बुआई करने के निर्देश दिए थे। मुझे खुशी है कि इस दिशा में अब तक हमने अच्छी प्रगति कर ली है।
दुर्ग जिले के जामगांव के रहने वाले देव सिंह ने गोबर बेचकर न सिर्फ अपने पिता का इलाज करवाया बल्कि अपनी मां के गिरवी रखे हुए गहनों को भी छुड़ाया।
सावन से चालू किया तो कार्तिक तक चला और मैं उसका गोड़ टूट गया है, उसका इलाज कर रहा हूँ गोबर के पैसा में। और मेरा माँ के भी माला धरा गए है उसे छुड़ाने के लिए। सरकार के योजना का फायदा मिले भाई, काबर झूठ बोलबो।
देव सिंह के गांव के ही रहने वाले प्रवीण कुमार यादव ने भी गोबर बेचकर अपने लिए बाइक खरीदकर अपने सपने को साकार किया।
बहुत दिन का मतलब सपना था दो साल से गाड़ी लेने के लिए मतलब वर्दी चरा चरा अब इसमें पूरा नहीं होती, इसे लोन से लेन चाहे किस्त में लेन वो नहीं होती इसे। अब इस साल पूरा जो सरकार योजना बनाई से उसमें गोबर सक लेन, उसके बाद उसका गौठान में दिया, उसके बाद सपना पूरा हुआ मेरे फैमिली को गाड़ी में घूम रहा।
भूपेश बघेल सरकार की Godhan Nyay Yojana प्रदेश में नए कीर्तिमान स्थापित कर रही है। योजना को लेकर किसान काफी खुश हैं। किसानों का कहना है कि इस योजना से उनकी आय बढ़ी है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती दो अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस का दिन छत्तीसगढ़ के लिए अविस्मरणीय और ऐतिहासिक दिन बन गया। सीएम भूपेश ने बेमेतरा जिले के आदर्श गौठान राखी सहित दुर्ग जिले के सिकोला और रायपुर जिले के बनचरौदा गौठान में गोबर से बिजली उत्पादन परियोजना का शुभारंभ किया। इसके साथ छत्तीसगढ़ देश का इकलौता ऐसा राज्य बन गया है जो गोबर से बिजली उत्पादन कर रहा है, जिससे प्रदेश के गौठान अब गोबर से बनी बिजली से जगमग होंगे।
गोबर का प्रयोग हम लोगों को खेतों में ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। कंपोस्ट खाद भी बना सकते हैं, वर्मी खाद भी बनना चाहिए। और वर्मी खाद की कीमत दस रुपया है, तो इसको मवेशी को यदि गौठान में चारा खिलाएंगे, पानी पिलाएंगे, उसकी सेवा करेंगे तो गोबर से ही काफ़ी पैसा मिलेगा जो लोगों को रोजगार भी देगा। और लेकिन हमारी कृषि है वो उसे सुधर जाएगा, फसल सुधरेगा, रोड एक्सीडेंट हो रहा है उससे बचेंगे।
Godhan Nyay Yojana के तहत प्रदेश में तीन हजार सात सौ छब्बीस गौठानों से गोबर की खरीदी की जा रही है। वहीं प्रदेश सरकार सौ करोड़ से ज्यादा का वर्मी कंपोस्ट बेच चुकी है। इस योजना को लेकर लोकसभा में कृषि मामलों की स्थायी समिति ने भी छत्तीसगढ़ की Godhan Nyay Yojana की सराहना की। साथ ही केंद्र सरकार से ऐसी योजना पूरे देश में लागू करने की सिफारिश की गई। ऐसे में ये उम्मीद है कि आने वाले समय में इस तरह की योजना दूसरे प्रदेशों में भी शुरू की जा सकती है। Bureau report, I N H twenty four seven.